नमस्कार, मैं कीर्ति और मैं आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल bhiwani halchal पर। तो आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों। तो शाम रोड पर स्थित टीआईटी वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय की प्राइमरी विंग में कक्षा पहली से लेकर पांचवीं तक के बच्चों के लिए वार्षिक पुरस्कार वितरण समारोह का आयोजन किया गया। इस अवसर पर विद्यालय प्राचार्य डॉक्टर डीपी कौशिक ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत करते हुए मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। वहीं समारोह में नन्हे मुन्ने बच्चों द्वारा अनेक रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम भी प्रस्तुत किए गए।
आपको बता दें कि इस अवसर पर स्कूल के नन्हे मुन्ने बच्चों के द्वारा अनेक रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए। समारोह के अंतर्गत विद्यालय प्राचार्य डॉक्टर डीपी कौशिक व पूरे स्टाफ ने बच्चों को पुरस्कार व प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया। कार्यक्रम में विद्यालय अध्यापिका बबीता गुप्ता, सुरेश कुमार, दीपिका मुदगिल, पूनम असरानी, सुरेंद्र सिंह, ज्योति गुप्ता, कृपा वर्मा, भुवन शर्मा, अभिषेक शर्मा इत्यादि ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वहीं इस अवसर पर विद्यालय प्राचार्य के द्वारा गीता जयंती के जिला स्तरीय कार्यक्रम में भाग लेने वाले बच्चों को भी पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर विद्यालय प्राचार्य और अध्यापिका बबीता गुप्ता ने कहा कि बच्चों को अच्छे संस्कार देना माता-पिता व अध्यापकों का महत्वपूर्ण कर्तव्य है। अतः हम सबको मिलजुल कर बच्चों को अच्छे संस्कार देने चाहिए ताकि देश का भविष्य भारतीय संस्कृति के अनुरूप सुधर सके। वहीं उन्होंने बताया कि विद्यालय में प्राइमरी स्कूल की विभिन्न कक्षाओं में दाखिले शुरू हो चुके हैं और अभिभावक अपने बच्चों का कभी भी विद्यालय प्रांगण में आकर दाखिला करवा सकते हैं। विद्यालय प्रशासन बच्चों को पढ़ाने व उनको जीवन से संबंधित मूल जानकारी प्रदान करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा। वहीं इस अवसर पर अध्यापक सुखवीर सिंह ने विद्यालय में पहुंचे अभिभावकों का तहे दिल से धन्यवाद किया।
मैं बबीता गुप्ता, टीआईटी वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय से आज प्राइमरी विंग में नर्सरी से पांचवी कक्षा तक के बच्चों का वार्षिक पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित किया गया, जिसमें हमारे प्राचार्य डॉक्टर डीपी कौशिक ने बच्चों को प्रशस्ति पत्र और पुरस्कार देकर सम्मानित किया। बच्चों ने साल भर के दौरान विभिन्न प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेकर अपना कौशल दिखाया और उन्होंने प्रथम, द्वितीय तथा तृतीय स्थान प्राप्त किया। बच्चों की खुशी पुरस्कार पाते समय और उनके अभिभावकों की खुशी देखने लायक थी। विद्यालय में इस तरह के प्रोग्राम समय समय पर आयोजित किए जाते हैं। मैं बच्चों को शुभ आशीष देना चाहती हूँ कि वे आगे भी ऐसे हिस्सा लेते रहें और अपने स्कूल और माता पिता का नाम रोशन करें।
सत्संग का प्रेमी चातक पक्षी की भांति होता है। सत्संग प्रेमी हर सुख दुख से ऊपर उठकर लाभ हानि से बेखबर सत्संग करता है, क्योंकि वह सत्संग के महत्व को समझता है। सत्संग की तो एक घड़ी भी लाखों तप साधना से ज्यादा कल्याणकारी है। यह सत्संग वचन परम संत सदगुरु कंवर साहेब महाराज ने दिनोद गांव स्थित राधा स्वामी आश्रम में फरमाए।
इस अवसर पर परम संत सतगुरु कंवर साहिब महाराज ने कहा कि परमात्मा के हजूर के लिए तन मन धन की बाजी लगानी पड़ती है। हजूर महाराज ने कहा कि इंसान पूरा जीवन संग्रह में लगा देता है, कितनी बद दुआ लेता है, लेकिन जब इस संसार से विदा होता है तो सब कुछ यहीं पर रह जाता है। फिर इंसान तड़पता है, पछताता है, लेकिन जो लेख वो लिख चुका है वो मिटते नहीं हैं। कर्म के लेख केवल सतगुरु सुधार सकते हैं। तन मन से कर्म अच्छे किया करो, क्योंकि आपके कर्मों का लेखा आपके साथ ही चलता है। सतगुरु महाराज ने कहा कि कई लोग इस गफलत में रहते हैं कि जब हमने किसी का बुरा किया ही नहीं तो फिर हमें किसी सत्संग या सतगुरु के पास जाने की क्या आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि कर्म गति आप तय नहीं कर सकते। गुरु महाराज ने कहा कि हम सामाजिक प्राणी हैं, हमारा प्रथम अभ्यास सामाजिक जीवन को सुधारने का होना चाहिए। जब बुराइयां हट जाएंगी तो अच्छाई भी आराम से टिकेगी। गुरु महाराज ने कहा कि मन चंगा तो कठौती में गंगा। हर पल अपने आप को चेतावनी देते रहो, अपने बच्चों को हर पल बुरी नज़रों से बचाते रहो और अपने सामने रखो।
बीती शाम रोटरी क्लब bhiwani द्वारा एक निजी रेस्टोरेंट में इंस्टॉलेशन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे डिस्ट्रिक्ट गवर्नर गुलबहार सिंह द्वारा मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलित कर की गई। इस अवसर पर क्लब की सदस्यता ग्रहण करने वाले नए सदस्यों व क्लब प्रधान एन के गर्ग को पदभार की शपथ दिलवाई गई व पुष्प गुच्छ प्रदान कर उनको सम्मानित भी किया गया।
रोटरी क्लब bhiwani द्वारा एक निजी रेस्टोरेंट में इंस्टॉलेशन कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में 3090 के डिस्ट्रिक्ट गवर्नर गुलबहार सिंह रिटोल व district editor professor R K Kaushik ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। गुलबहार सिंह रिटोल व पीडीजी डॉक्टर के सी काजल ने मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलित करके कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इसके बाद पूर्व प्रधान डीपी कौशिक ने गत वर्ष अपने द्वारा किए गए कार्यों का ब्यौरा दिया। इसके बाद वर्तमान प्रधान डॉक्टर नरेश कुमार गर्ग को डीजी गुलबहार व पीडीजी डॉक्टर के सी काजल व एडीजी अनिल कीर्ति ने कॉलर प्रदान कर क्लब के रूप में पद ग्रहण करवाया और पुष्पगुच्छ देकर उन्हें धन्यवाद किया। डॉक्टर नरेश गर्ग ने अपने कार्यकाल में किए गए अनेक कार्यों का विस्तार से वर्णन किया। पीडीजी डॉक्टर के सी काजल ने रोटरी के बारे में रोचक जानकारियां प्रदान की। डिस्ट्रिक्ट एडिटर आर के कौशिक ने रोटरी के कार्यों व bhiwani से अपने संबंध के बारे में विस्तार से बताया। गुलबहार सिंह रिटोल ने अपने अध्यक्षीय भाषण में क्लब को अच्छे कार्यों के लिए बधाई दी तथा भविष्य में और भी बेहतरीन कार्य करने के लिए उत्साहवर्धन किया। कार्यक्रम के दौरान डॉक्टर के सी काजल ने रोटरी क्लब के सेवा में 25 वर्ष पूरे होने पर डिस्ट्रिक्ट गवर्नर गुलबहार सिंह रिटोल को सहायक गवर्नर अनिल कीर्ति ने शॉल उठाकर और स्मृति चिन्ह देकर उनका अभिनंदन किया और उपस्थित अतिथिगणों ने डॉक्टर काजल का पुष्प गुच्छ देकर क्लब व समाज के लिए किए गए कार्यों की भूरी भूरी प्रशंसा की। इसके साथ ही रोटरी क्लब bhiwani के डीजी गुलबहार सिंह रिटोल को अनुमानित अस्सी हजार रुपये सामाजिक कार्यों के लिए रोटरी टीआरएफ में अनुदान दिया। कार्यक्रम के अंत में डीजी गुलबहार सिंह रिटोल ने क्लब के सदस्यता ग्रहण करने वाले नए सदस्यों को रोटरी पिन लगाकर क्लब में स्वागत किया। इस अवसर पर डॉक्टर संध्या गर्ग, मनीषा बंसल, राज हलवासिया और इसी के साथ साथ Rotarian doctor G N Tripathi, doctor Ved Prakash, doctor Rahul Goyal, Himanshu Anchal, Naveen Kokcha, Gagan Kokcha, doctor Shivkant Sharma, Karan Punia और पवन गोयल, भानु प्रकाश इत्यादि उपस्थित रहे।
Of Rotary Club of Bhiwani, of Rotary Club of Bhiwani बोलो, to the best of my ability and satisfaction of my members, District Governor and the Rotary International President, uphold and enforce current year.
आज रात को दिनांक 20/1/2023 को रोटरी क्लब bhiwani ने अपना इंस्टॉलेशन सेरेमनी मनाया है, जिसमें प्रेसिडेंट रोटरी क्लब के डॉक्टर नरेश गर्ग 22-23 के सीजन में उन्होंने अपनी टीम को प्रस्तुत किया और मुख्य अतिथि के रूप में रोटरी डिस्ट्रिक्ट 3090 के श्री गुलबहार सिंह जी रिटोल थे और इंस्टॉलेशन के मुख्य अधिकारी past district governor doctor Shri K C Kajal उपस्थित थे। इस पूरे प्रोग्राम के अंदर डॉक्टर एन के गर्ग ने अपनी टीम को प्रस्तुत किया और रोटरी के president myself that is doctor D P Kaushik ने अपना कार्यभार डॉक्टर एन के गर्ग को सुपर्पित, अर्पित किया। इस दौरान पिछले वर्ष किए गए रोटरी क्लब के द्वारा चैरिटी के काम को एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और इस वर्ष किए जाने वाले प्रोग्राम की परिकल्पना की गई।
गांव हेतमपुरा में चल रहे एक दिवसीय कुश्ती दंगल का समापन जोरों शोरों के साथ किया गया। आपको बता दें कि कुश्ती दंगल में दूर दूर से पहलवान पहुंचे थे, जिसमें गांव सांजरवास के पहलवान नीरज उर्फ नीरू सन ऑफ मुकेश नंबरदार ने प्रथम स्थान हासिल किया। वहीं विजेता खिलाड़ियों को दंगल समिति द्वारा बधाइयां भी दी गई।
गांव हेतमपुरा में एक दिवसीय कुश्ती दंगल का आयोजन किया गया। इस अवसर पर दूर दूर से अनेक पहलवानों ने पहुंचकर दंगल में अपना दमखम दिखाया। कुश्ती दंगल में सांजरवास निवासी नीरज उर्फ नीरू ने प्रथम स्थान प्राप्त किया। वहीं दंगल आयोजन समिति सदस्यों ने विजेता खिलाड़ी को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। सांजरवास गांव के निवासियों ने भी विजेता पहलवान को बधाइयां दी। अपनी जीत का श्रेय विजेता पहलवान ने अपने माता-पिता और अपने कोच को दिया।
डाक विभाग ने अपने खाता धारकों को अनेक सुविधाएं उपलब्ध करवाना शुरू कर दिया है। इसी कड़ी में डाक विभाग ने अब सेविंग अकाउंट में चेकबुक और एटीएम की सुविधा भी उपलब्ध करवा दी है, जिसके द्वारा आम उपभोक्ता अन्य बैंकों की तरह अपने डाक विभाग वाले खाते को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके द्वारा डाक विभाग ने अपनी सेवाओं में बढ़ोतरी की है।
इस बारे में डाक विभाग अधीक्षक हरीश कुमार ने बताया कि डाक विभाग ने अपने उपभोक्ताओं को एक और सुविधा उपलब्ध करवाई है, जिसके द्वारा आम उपभोक्ता अपने डाक विभाग खाते से घर बैठे टोल फ्री नंबर से या फिर डाक विभाग के ऐप से अपने पैसे घर पर मंगवा सकते हैं। इस सुविधा का लाभ लेने के लिए आम उपभोक्ता को one double five two double nine toll free number के माध्यम से अपनी सुविधा के लिए अप्लाई करना होगा। इसके साथ साथ डाक विभाग ने अपने उपभोक्ताओं के लिए एक ऐप भी जारी किया है, जिसमें वहां पर उपभोक्ता अपने पैसे घर बैठे टोल फ्री नंबर या ऐप के माध्यम से मंगवा सकते हैं। अगले दिन जब डाकिया उस क्षेत्र में जाएगा तो डाकिया ग्राहक को जितने भी पैसे की ज़रूरत होगी व्यवस्था घर पर ही कर देगा। इसके लिए बुजुर्गों को काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके लिए उन्हें बैंकों या डाक विभाग के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे।
डाक विभाग अब अपने सेविंग बैंक अकाउंट में एटीएम चेकबुक की सुविधाएं भी दे रहा है, जिसमें जो भी कस्टमर सेविंग बैंक खाता खुलवाता है उसको चेकबुक और एटीएम की सुविधा निःशुल्क प्रदान की जाएगी और उस एटीएम के माध्यम से किसी भी बैंक के एटीएम से भी वो अपना पैसा निकाल सकता है। इसके अलावा यदि कोई कस्टमर घर बैठे ही पैसा प्राप्त करना चाहता है तो वो हमारे टोल फ्री नंबर या साइट पे फ़ोन करके अपना रिक्वेस्ट डाल सकता है। नेक्स्ट डे जब भी हमारा पोस्टमैन उस एरिया में जाएगा तो तो वो उसकी पेमेंट या भुगतान किसी भी बैंक का हो वो निकाल के उसके घर पर ही कराएगा। और इस सुविधा का फायदा हमारे बुजुर्ग, बड़े व्यक्ति, जो भी व्यक्ति उठाना चाहते हैं वो टोल फ्री नंबर पे अपनी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं और नेक्स्ट डे हमारा पोस्टमैन के माध्यम से उसका भुगतान प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए ना ही उसे बैंक में जाने की, ना एटीएम में, ना पोस्ट ऑफिस में लाइन में लगने की आवश्यकता है। तो कोई भी उपभोक्ता इस सुविधा का लाभ उठा सकता है।
आम उपभोक्ता थे, जो नागरिक थे, वो बड़े लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि बैंकों में ब्याज रेट कम है, पोस्ट ऑफिस में ब्याज रेट कम है, परंतु इस बार इस क्वार्टर के लिए एक एक दो हज़ार तेईस से हर एक चीज़ के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बढ़ा दिए गए हैं, जिसके अंदर वन ईयर टीडी में 1.1 परसेंट बढ़ाकर 6.6 कर दिया गया है। टू ईयर टीडी में 1.1 बढ़ाकर बढ़ाकर 6.8 कर दिया गया है। थ्री ईयर टीडी में 1.1 परसेंट बढ़ाकर 6.9 कर दिया गया है और इसी प्रकार फाइव ईयर टीडी में 0.3 परसेंट बढ़ाकर 7 परसेंट कर दिया गया है। इसके अलावा सीनियर सिटीजन में भी 0.4 परसेंट से बढ़ाकर 8 परसेंट ब्याज कर दिया गया है। इसके अलावा आई एम आई एस में भी 0.4 बढ़ाकर 7.1 परसेंट कर दिया गया है और नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में 0.2 बढ़ाकर 7 परसेंट कर दिया गया है और केवीपी में भी 0.2 बढ़ाकर 7.2 परसेंट कर दिया गया है ब्याज। इससे सभी आम लोग इसका फायदा उठा सकते हैं, लेकिन ये सभी ब्याज दरें सिर्फ इकतीस तीन दो हजार तेईस तक प्रभावी रहेंगी और इसके बाद जो नए रेट होंगे वो लागू होंगे। डाक विभाग बैंकों से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है, इसलिए मैं आम लोगों से अपील करूंगा कि इस बढ़े हुए इंटरेस्ट रेट का फायदा उठाएं, क्योंकि डाक विभाग भारत सरकार का भारत सरकार का उपक्रम है और और काफ़ी वर्षों से लोगों को सेवाएं दे रहा है, तो इसलिए आम उपभोक्ता लोगों से अपील करूंगा कि इस चीज़ का फ़ायदा उठाएं और ये अधिक पोस्ट ऑफिस में अपना पैसा सुरक्षित करें और अधिक ब्याज का फ़ायदा उठाएं।
खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। मुझे और bhiwani halchal की टीम को दीजिए इजाजत और बने रहिए आपके अपने चैनल bhiwani halchal के साथ।